भारत अब ऐसे प्रोजेक्ट्स में काम करने में लगा है जिसकी डिमांड दुनिया के बड़े देशों में काफ़ी ज़्यादा देखी जा रही है। वहीं भारत ग्रीन शिप्स को लेकर अपनी एक अलग पहचान बनाने में कामयाब दिखाई दे रहा है और जिसकी ज़रूरत अब यूरोपियन यूनियन, अमेरिका को काफ़ी ज़्यादा महसूस हो रही है। दरअसल यूरोप और अमेरिका आजकल कार्बन इमिशन को लेकर काफ़ी गंभीर होने लगे हैं, जिससे उनका ध्यान अब ग्रीन शिप्स की तरफ हो रहा है, जिसको लेकर भारत एक बढ़त बनाता हुआ दिखाई दिया है। हाल ही में राज्य द्वारा संचालित कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड यानी कि C S L ने Norway को दो पूरी तरह से इलेक्ट्रिक कार्गो फेरी की डिलीवरी की है। इसके अलावा और भी कई ऑर्डर्स पाइपलाइन में हैं। यह भारत की क्षमता ने यूरोपियन यूनियन और अमेरिका को आश्चर्य में जरूर डाल दिया है, क्योंकि जो भारत पहले बाहर से सोर्सिंग करते हुए अपनी उपस्थिति को मजबूत करता आया था, आज वो अपने दम पर इतने बड़े प्रोजेक्ट्स को अंजाम देने में लगा है। बता दें कि कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने यूरोपियन कस्टमर्स से दो जहाज़ों के निर्माण के लिए अनुबंध भी प्राप्त किए हैं, जो कि मेथनॉल से चलने वाले होंगे। और यहाँ भारत पहले ही ग्रीन एनर्जी पर सौ प्रतिशत जहाज़ों को चलाने के लिए एक अनूठी योजना की खोज कर रहा है, जिसमें सोलर, सी वाटर, विंड और हाइड्रोजन के मिश्रण से युक्त एक हाइब्रिड एनर्जी मॉडल है। वहीं भारत ने global shipping hub बनने की अपनी महत्वाकांक्षा को बढ़ावा देने के लिए ट्रेडिशनल शिप बिल्डिंग देशों जैसे Norway, Germany और अमेरिका को ग्रीन शिप की आपूर्ति करना शुरू कर दी है। और ये तब और ज़रूरी हो गया है जब रूस यूक्रेन युद्ध के कारण हुए वैश्विक ऊर्जा संकट के बाद से अब ये मुद्दा और महत्वपूर्ण हो गया है, जिसने ग्रीन शिप बनाने में नए सिरे से दिलचस्पी दिखाई है। आमतौर पर कम प्रदूषण फैलाने वाले ईंधन जैसे मेथनॉल, इलेक्ट्रिसिटी, ग्रीन हाइड्रोजन और हाइब्रिड बैटरी पर चलने वाले जहाज बड़ी भूमिका निभाने वाले हैं। इसके अलावा शिपयार्ड ने ग्रीन हाइड्रोजन से चलने वाले दो कंटेनर जहाज़ों के निर्माण के लिए Norway के साथ अपने अनुबंधों पर हस्ताक्षर किए हैं। वहीं जर्मनी के H S Schiffahrts Group को आठ इको फ्रेटर्स की आपूर्ति के लिए एक और अनुबंध है। वहीं शॉर्ट सी शिपिंग मार्केट में C S L की मौजूदगी भारत के shipping industry के लिए एक हुक्म का इक्का साबित होने वाली है। वहीं भारत के प्राइवेट सेक्टर भी डोमेस्टिक मरीन मैन्युफैक्चरिंग को मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। बता दें कि गोवा स्थित चोगल एंड कंपनी ने यूरोपीय कस्टमर से आठ इलेक्ट्रिक हाइब्रिड कार्गो जहाज़ों के निर्माण का ठेका हासिल किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अधिकांश उन्नत देश भारतीय कंपनियों को जहाज़ों के लिए ऑर्डर दे रहे हैं और यह बात का स्पष्ट संकेत है कि मेड इन इंडिया सफल हो रहा है और आत्मनिर्भर भारत की पहल को मजबूती मिल रही है। वहीं Norway और जर्मनी के अलावा भारतीय shipbuilders America, Netherland, Denmark और पश्चिम एशियाई देशों की कंपनियों के साथ सौदे करने के करीब हैं। वहीं पड़ोसी देश बांग्लादेश, श्रीलंका और म्यांमार से भी अनुबंधों पर गौर किया जा रहा है। वहीं C S L के अलावा कई इंडियन शिप डिज़ाइन और टेक्नोलॉजी फर्म भी ग्रीन शिप सोल्यूशन देने की दिशा में सक्रिय रूप से काम कर रही हैं।